सीधी तस्वीरे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी पहुंच चुके हैं हनुवान गड़ी से वो फीद्य अब जन्म भूमिसल पहुंच गए हैं ये सीधी तस्वीरे इस वक्त हम दिखा रहें आपके टेलिविशन स्क्रीन पर हैं कि किस तरह से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर पहुंचे हैं यहाँ पर राम लला के यह वो पूजन करेंगे अर्चन करेंगे और उसके बाद फिर जो कारिक्रम होने वाला है उसके लिए आगे बढ़ेंगे और आप देखिए यहाँ पर भी तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि नरेंद्र मोदी आए उन्होंने हाद धोया है आपर और वो अब आगे बढ़ेंगे राम लला के दर्शन करेंगे पूजन करेंगे और उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो राम जन्म भूमी पहुंच चुके हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और इनके शंक की ध्वरी और आप ये देखिए ये दिव्य दर्शन है राम लला के जो तस्वीरे हमसुआ से आपको दिखा रहे हैं और प्रधान मंत्री आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं शाज रांग प्रणाम करते हुए अगर हम ये राम घडी इस वक्त हटाएं तो आप देख सकते हैं तस्वीरों में कि किस तरह से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी राम लला के दर पर किस तरह से उन्होंने प्रणाम किया कि 29 साल बाद आज प्रधान मंत्री आयोद्या पहुंचे हैं और ये 29 साल किस तरह से गुजरे क्योंकि सांदोलन में भी उनकी जो भूमी का र रध लेकर ओंचे थे यहां पर और आज बतोर प्याएंद वंत्री प्रधान मुंत्री गला का सब्सेवला कार्व हम पहूंचे है यहां पर भूमी पूजन होने वाला है। आप यह तस्वियरें देखिए कि प्रधान मंतरी नरेंद्रमोधी गड़ी लाम शुजन इस कर रहे हैं और ये फूल अर्पित कर रहे हैं माला अर्पित कर रहे हैं बिल्कुल और सीधी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं और प्रधान मंत्री को आपने देखा किस तरीके से शास्टांग दंडवत प्रणाम उन्हों किया और अब वो पूजा अर्चरा कर रहे हैं पहले उन्होंने माला चड़ाई उसके बाद फूल चड़ा रहे हैं आरती करेंगे और ये शायद प्रधान मंत्री के लिए गौरव के साथ ही साथ बहुत भावुक्षण हैं क्योंकि रथियात्रा का नेत्र तो करते हुए उसका संचालन करते हुए जब प्रधान मंत्री आये थे शपतली थे उन्होंने कि जब हम तभी आएंगे जब मंदिर निर्मार का रास्ता प्रदस्त होगा और इस वक्त प्रधान मंत्री राम लला की आरती कर रहे हैं और ये लमहा ये अतिहासिक तस्वीर है क्योंकि 29 साल बाद प्रधान मंत्री आयुद्या पहुंचे देश के पहले प्रधान मंत्री बन गए हैं जो जन्म भूमी पहुंचे हैं और पूजा इस वक्त कर रहे हैं इस वक्त कूजन कर रहे हैं नरेंद्र मोदी अब देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरह से राम लला के पास प्रधान मंत् पर आप देख रहे हैं प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी अब परिक्रमा कर रहे हैं इससे पहले आपने वो भी लमहा देखा जब उन्होंने प्रणाम किया शाष्टांग प्रणाम किया और अब परिक्रमा करते हुए प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी नजर आ रहे हैं तो अ अब वो एतिहासिक पल आही गया है जिसका इंतिजार 500 साल से किया जा रहा था जिसका इंतिजार पूरा देश कर रहा था, दुनिया कर रही थी और वो नजारा, आप देखिये कितना मनमुहक नजारा है, कितनी सुन्दर जाकी है भगवान श्री राम की जिससे प्रणाम कर रही है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी तो वो लमहा वो पल बस अब कुछी देर बाद कुछी वक्त रहे गया है जब वो लमहा आएगा जब भूमी पूजन होगा मंदर निर्मान का इस सीधी तस्विरें आप जण्म भूमी सल से देख रहे हैं जहां पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और उनके साथ में योगी आदित्यनाद भी मौजूद है जो कि यहां पर उन्होंने पूजार्चना की और अब वो लगातार आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि राम घडी भी दिखाएंगे हमारी सयोगी प्राची भी हमारे साथ जुड़ गई है जो दिखाएंगी कि राम घडी अब में अब कितना वक्त बच गया है कुछ दिर में आपको वो भी दिखाते हैं लेकिन आप ये तस्वीर देखिए किस तरह से प्रधान मंत्री जैसे ही जन्म भूमी पहुंचे वैसे ही उन्होंने साच्ट्रांग प्रणाम किया धंडवत प्रणाम किया राम लला को ये दो तस्वीरे जब वो जन्म भूमी परिश्र में दाखिल हुए और दूसरी ये पौधा प्रधान मंत्री लगा रहे हैं जो उनके ताय कारिक्रम का हिस्सा था बिलकुल और ये तस्वीरे लगातार आप देख रहे हैं कुछी वक्त रहे गया है 29 मिनट अब पूरे रह चुके हैं जब भूमी पूजन होगा और उससे पहले प्रणाम उन्होंने किया प और उसके खुशी भी आज पूरे देश भर में दिखाई दे रही है राम में होती हुई पूरी जो देश है वो दिखाई दे रहा है और देखे प्रधार मंत्री नरेंदर मोडी भी ये पौधे में पानी डाल रहे हैं और उनके साथ हैं सीअम योगी आदित तेनाद। तो आपनका देख रहे हैं और यह वह संगर्षों के बाद सामने आई है ऑर इस घरी कि जया खोशी है वो आप खुद महसूस कर सकते हैं क्यूंकि लगातार तस्वीरे तो हम आपको दिखाई रहे हैं देश पर से आई तस्वीरे भी लगातार आपको EVP गंगा दिखाई रहा था अभी फिरहाल जो तस्वीरे हैं वो आयोध्या से हैं बेहुत खास पहुत मनमोहक अतिहा ये प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी अभी प्रांगरण में मौजूद है और वहाँ पर पौधा उन्होंने लगाया है सीम योगी आदितनाद भी उनके साथ मौजूद है तो विल्कुल परिजात का पौधा प्रधान मंत्री ने यहां पर लगाया है और प्राची यह पौधा इसने लगाया है क्योंकि इसे माना जाता है कि भगवान विश्णु को इसके जो फूल है वो बहुत प्रिया है बहुत खूबसूरत यह पौधा होता है और इसके जो फू पूल होते हैं कि सुगंद भी बहुत खास होती है और बहुत प्रिया इसके फूल माने जाते हैं भगवान विश्णु को हैं तो ये पौधा उन्होंने लगाया और ये दूसरी तस्वीर आप देख सकते हैं कि वो पूजा आर्चना कर रहे हैं और अब आगे बढ़ रहे हैं मंत्री नरिंद्र मोदी और साथ में आप देखिए मुख्य मंत्री योग्या दित्यनात और चंपत्राइ भी नजर आ रहे हैं राम जन्म भूमी ट्रश्ट की तरफ से उनके साथ और अब वो आगे बढ़ रहे हैं प्रधान मंत्री आगे बढ़ रहे हैं से पहले जल्दी से प्राची के पास चलते हैं प्राची राम घड़ी क्या वक्त बता रहे हैं जल्दी से बताएं बिल्कुल दर्चकों को राम घड़ी क्या वक्त बता रहे हैं यह हम दिखा देते हैं 26 मिनट 55 सेकंड 50 सेकंड 49 सेकंड अब रहे गए हैं तो लगातार दिये दीरे करके जो पल है जी बिल्कुल, तो 26 मिनिट बाकी बच गए है, उस एतिहासे क्लमे के लिए जिसका इंतजार दा तस्वीरे आप दे किये किस तरह से, वहाँ पर तयारी चल रही है, प्रधान मंत्री अब आगे बढ़ रहे हैं, और अब तक जो तस्वीरे सामने आई, हनुमान गड़ी में दर किये साश्टांग प्रणाम किया, उसके बाद पूजा अर्चना की और अब जन्म भूमी परिसर से वह बहार निकल रहे हैं, और अब जो कारेक्रम सल है, वहां के लिए प्राची रवाना हो रहे हैं, और ये ताजा और लाइफ तस्वीरे इस वक्त हैं, प्राची. बिल्कों ये दो तस्वीरे देखिए, हम लगातार दिखा रहे हैं, पहली तस्वीर में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जब पहुँचे रामदला के दर पर पूजा अर्चना की फूल उन्होंने चड़ाए, माला उन्होंने चड़ाए, प्रशाश्टांग प्रणाम किय और अब दूसरी तस्वीरे भी आपके सामने हैं, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अब रबाना हो चुके हैं कारेकरम स्थल पर जहांपर फूमी पूजन किया जाएगा, जहांपर मंच सजा है